हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस आज मैं आपके लिए तीन intraday stocks लेके आया हूँ, जो आप कल कल यानी कि 27 जुलाई 2021 के दिन मंगलवार को जो लेवल मैं बताऊंगा, अगर वो लेवल पे मिलते हो तो आप उसमें एंट्री कर सकते हो और एंट्री करने के बाद आप उसमें दो परसेंट का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। अगर इनवैलिड सेटअप होता है तो आप उसको अवॉइड भी कर सकते हो। नौ बज के सात मिनट पे आपको देखना है कि कौन से स्टॉक मेरे बाइंग लेवल पे आ रहे हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग ट्रेड कर सकते हो। तो उससे पहले मैं बता दूं कि 26 जुलाई को यानी कि सोमवार को मैंने चार ट्रेड आपको बोले थे। चार ट्रेड में से एक गुजरात फ्लोरोकेम था, वो अपने सोलह सौ उनतीस पॉइंट नाइन्टी फाइव था, सोलह सौ चौंतीस मतलब बाइंग प्राइस से थोड़ा चार रुपीज़ ऊपर ओपन हुआ था, नहीं तो स्टॉक ने अच्छा मूवमेंट दिया था। आप देख सकते हो सत्रह सौ तीस का हाई मारा था, लेकिन वही इनवैलिड सेटअप है। तो मैंने चार दिए थे, गुजरात फ्लोरोकेम था, एक नितिन स्पिनर था, mastek था और मंगलम सीमेंट था। तो चार में से अपना एक सिर्फ एक ही ट्रेड एक्टिव हुआ था, नितिन नितिन स्पिनर नाम का स्टॉक है, वो one ninety seven point sixty पे बोला था, बाइंग प्राइस से थोड़ा नीचे ओपन हुआ था तो वो एक्टिव हो गया था, तो उसने अच्छा मूवमेंट भी दिया। अपना टू दो सौ नौ पॉइंट फोर्टी फाइव का पहला छः परसेंट का टारगेट था एक ही दिन में, तो वो दो सौ नौ हाई मारा था, अभी ट्रेड एक्टिव ही है। तो आपको मैंने बोला था कि जब भी कोई ट्रेड एक्टिव होगा तो मैं आपको एक्सेल से अपने समझा दूंगा। तो देखो अपना पहला बाईस तारीख को एक एक्टिव हुआ था, तो बाईस बाईस तारीख को एक्टिव हुआ था एक ट्रेड, तो उसमें अपना दो परसेंट का स्टॉप लॉस हो गया था, आपको मैंने समझाया था। उसके बाद तेईस को नहीं हुआ था, शुक्रवार को एक्टिव नहीं हुआ था। फिर मंडे को मैंने दिया, उसमें एक स्टॉक एक्टिव हुआ नितिन स्पिन नाम का, नितिन स्पिनर उसको बोलते हैं। वन नाइन्टी सेवन पॉइंट सिक्स पे अपना बाइंग लेवल है, ट्रिगर है, मतलब अभी स्टॉक मतलब ट्रेड एक्टिव ही है अपना, और अभी एक्टिव ही है, दो सौ पाँच जितना चल रहा है। तो अपना इसमें टारगेट पहला है दो सौ नौ पॉइंट पिस्तालीस का है, तो मतलब फोर्टी फाइव पैसे से अपने रह गए, नहीं तो पहला टारगेट जब भी आ जाता है तो अपने उसको कॉस्ट टू कॉस्ट ट्रेल कर देते हैं एस एल, लेकिन अभी छः परसेंट आया नहीं है तो अपने वेट करेंगे। और दूसरा टारगेट कल फुल्ली टारगेट आ जाएगा, दो सौ इक्कीस पॉइंट तीस का टारगेट है, वो अपना बारह टका का टारगेट रहेगा, वो कल आज अचीव हो जाएगा, तो कल ट्रेड मतलब क्लोज हो सकता है। तो अभी मैं आपको चार स्टॉक बताने जा रहा हूँ, सॉरी तीन स्टॉक बताने जा रहा हूँ। इसमें पहला स्टॉक है mastek का। तो उससे पहले देखो गाइस, गुजरात फ्लोरोकेम में क्या हुआ था, मैंने बाइंग प्राइस ये था सोलह सौ उनतीस पॉइंट नाइन्टी फाइव और ओपन प्राइस देखो सोलह सौ चौंतीस था, यानी अपने वैलिड सेटअप में काउंट नहीं करेंगे, भले स्टॉक अच्छा ऊपर गया लेकिन उसको अपने देखेंगे भी नहीं। और स्टॉक अपने ऐसे देखो आज सात आठ परसेंट स्टॉक चला गया और इसका हाई भी सत्रह सौ तीस का था। तो ऐसे इसलिए मैं बोलता हूँ कि ये circuit stocks होते हैं, तो ये स्ट्रेटेजी बहुत अच्छे से काम करती है, आप ध्यान से देखोगे तो सारे स्टॉक अच्छे से काम करते हैं। तो और दूसरा स्टॉक अपना जो एक्टिव हुआ था नितिन स्पिनर का बता देता हूँ।
देखो ये रहा नितिन स्पिनर 205 जितना चल रहा है। देखो यहाँ पे ओपन, देखो सपोज यहाँ पे किसी ने एंट्री ली होती सपोज बीस तारीख को और इक्कीस तारीख को, तो देखो वन एटी सेवन मतलब बाइंग प्राइस होती, तो देखो आराम से उसमें बारह परसेंट का टारगेट हो गया है। मैंने बोला एक से दो दिन, लेकिन इसमें तीन दिन लग गए, कभी कभी हो जाता है, लेकिन आप ट्रेल करके चलोगे तो आराम से इसमें पैसे बनाओगे। तो अभी इसमें भी अपने ट्रेल करेंगे क्योंकि ट्रेड अपना एक्टिव है और बाइंग प्राइस से ऊपर है, तो टेंशन वाली बात नहीं है। आप इसको ट्रेल करके स्टॉप लॉस लगा के चल सकते हो। अभी अपना छः परसेंट का टारगेट अचीव नहीं हुआ, इसीलिए अपना स्टॉप लॉस रहेगा वो कौन सा रहेगा, वन, इसका जो था आप देख सकते हो one ninety three point sixty five अपना स्टॉप लॉस अभी रहेगा। जब भी कल पहला छः परसेंट का टारगेट अचीव हो जाएगा दो सौ नौ पॉइंट फोर्टी फाइव का, तो अपने ट्रेल करके stop loss cost to cost लगा देंगे, ताकि फिर स्टॉक नीचे आए तो भी नुकसान ना हो। तो अभी पहला स्टॉक मैं बता देता हूँ आपको। और ये गाइज मैंने बताया आपको, ये जो स्ट्रेटजी है पेशेंस, जो लोग हैं जिसके पास पेशेंस है उन, उनके लिए ही है। आप चाहो कि रोज़ ट्रेडिंग करें, ऐसा नहीं होता। इसमें मैं आपको लिख के देता हूँ, अगर आप में दस ट्रेड करोगे इसमें एक्यूरेसी सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही आप गिनो, ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट। अगर दस में से आपको तीन ट्रेड ही सही गए, सात ट्रेड गलत गए, आप मेरा बात सुनो ध्यान से, तो क्या होगा देखो सात ट्रेड गलत जाएंगे तो अपने को कितना होगा, चौदह परसेंट का क्या आएगा, लॉस आएगा, क्योंकि दो परसेंट का अपने स्टॉप लॉस लगाते हैं। लेकिन तीन ट्रेड अपना सही गए और एवरेज अपना रहा नौ परसेंट का एवरेज रहता है, यानी सत्ताईस परसेंट का क्या होगा अपने को प्रॉफिट होगा। तो आप प्लस माइनस करोगे तो आप कितना ओवरऑल मतलब दस ट्रेड में से अपने तेरह परसेंट का प्रॉफिट लेके जाएंगे इसमें। तो बहुत ईजी स्ट्रेटजी है, रिस्क रिवॉर्ड भी बहुत अच्छा है, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि इंट्राडे के लिए सबसे बढ़िया स्ट्रेटजी है। आप आप इसको फॉलो करोगे तो आराम से पैसे कमा सकते हो। तो अभी टाइम वेस्ट न करते हुए मैं पहला स्टॉक का नाम बता देता हूँ, जिसका नाम है mastek. लेकिन डिसिप्लिन से गाइज आपको ट्रेड करना पड़ेगा। ये देखो mastek में सिंपल लॉजिक है, यहाँ पे भी ट्रेड आया हुआ था, देखो कितना अच्छा ऊपर मूवमेंट दिया, आराम से टारगेट अचीव हो जाएगा जिसने भी ट्रेड किया। तो अपने को ऐसा ही रहेगा, दो एक दो में स्टॉप लॉस होगा फिर टारगेट होगा, एक दो में स्टॉप लॉस होगा फिर टारगेट होगा। तो अगर दस में से तीन में भी अपने सही जाते हैं तो भी आराम से पैसे कमाएंगे, अगर दो में भी सही जाएंगे तो भी पैसे कमाएंगे। तो टेंशन वाली बात नहीं है गाइस, लेकिन आप डिसिप्लिन से इसको फॉलो करोगे तो आराम से पैसे कमाओगे। तो पहला स्टॉक का नाम है mastek. तो mastek में डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस है और RSI पचास है। जो लोग नए मेरे ध्यान से देखो, RSI पचास की वैल्यू मैंने ली है और ओवरबॉट की वैल्यू है वो मैंने सेवेंटी है। तो RSI पचास सेवेंटी ओवरबॉट वैल्यू है, तो अभी सेवेंटी के ऊपर ट्रेड होना चाहिए, तो सही है स्टॉक। देखो सेवेंटी के ऊपर वैल्यू है तो स्टॉक अभी रेड कैंडल अपना वेट करेंगे। देखो ये मैंने मंडे को भी दिया था इसके ऊपर बाइक, लेकिन रेड कैंडल के ऊपर क्रॉस ही नहीं किया। तो अभी भी RSI की वैल्यू देखो फिर से अभी भी वही लेवल पे, तो अपने फिर से इसमें एंट्री कर सकते हैं। रेड कैंडल का हाई नोट कर लेंगे, तो हाई कितना है सत्ताईस सौ इक्कीस पॉइंट सत्ताईस सौ इक्कीस है, तो अपने बाय कब करेंगे, सत्ताईस सौ इक्कीस पॉइंट दस अपना क्या हो गया, बाइंग प्राइस हो गया। जब भी लेकिन स्टॉक है सपोज बाइंग प्राइस है उसके नीचे ओपन होना चाहिए, फिर ब्रेक करना चाहिए। जैसे आज नितिन स्पिनर में हुआ था कि ये बाइंग प्राइस था, स्टॉक नीचे 192 पे ओपन हुआ, फिर 197.60 गया था, तो ऐसा हो तो ही वैलिड सेटअप है। गुजरात फ्लोरो में क्या होता है, बाइंग प्राइस था, यहाँ पे स्टॉक ओपन होकर ऊपर चला गया, तो ऐसा हो तो आप इनवैलिड सेटअप में काउंट कर सकते हो। अपने वॉच लिस्ट में ऐसे ही स्टॉक लगाओ कि ये सपोज बाइंग प्राइस है, या तो सेम वही प्राइस पे ओपन होना चाहिए या तो उसके नीचे ओपन होना चाहिए, तभी आप नौ सात नौ आठ को वॉच लिस्ट में लगा सकते हो कि ये मेरा वैलिड सेटअप में आ रहा है, तो उसको आप पूरे दिन क्लोज वॉच कर सकते हो वो स्टॉक को। तो mastek अपने बाय करेंगे सत्ताईस सौ इक्कीस पॉइंट दस पे, पहला टारगेट रहेगा वो छः परसेंट का रहेगा। छः परसेंट का टारगेट कब आता है, तो उसमें आता है अट्ठाईस सौ eighty four point thirty five, ये पहला टारगेट आएगा। आप नोट पेन में लिख सकते हो अपना टारगेट, या तो कैलकुलेटर से आप कैलकुलेशन भी कर सकते हो कि सत्ताईस सौ इक्कीस पॉइंट दस प्लस छः परसेंट, तो ये रिजल्ट आएगा आपका। तो पहला टारगेट ही रहेगा। दूसरा टारगेट रहेगा वो तीन हज़ार सैंतालीस पॉइंट साठ पैसे का रहेगा, ये अपना दूसरा टारगेट रहेगा। और इसमें दो परसेंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे, जब भी ट्रेड एक्टिव होगा तो दो परसेंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे, तो स्टॉप लॉस रहेगा वो कितना रहेगा, छब्बीस सौ छियासठ पॉइंट पैंसठ का रहेगा। छब्बीस सौ छियासठ पॉइंट पैंसठ अपना क्या रहेगा, स्टॉप लॉस रहेगा। तो ये आप ध्यान में लेके चल सकते हो mastek में, लेकिन डिसिप्लिन से आपको ट्रेड करना पड़ेगा गाइस। और दूसरा स्टॉक का नाम है D V L, Dhansiri, Dhansiri venture. D V L में बाय करने का रीज़न क्या है, तो आप देखोगे अभी भी RSI की वैल्यू देखो कितना अच्छे से ऊपर ही जा रही है। देखो इसमें ट्रेड करते तो वैलिड सेटअप नहीं आता, मतलब स्टॉप लॉस हो जाता है। लेकिन मैंने बोला ना आपको दो में स्टॉप लॉस होगा तो एक में इसमें रिस्क रिवॉर्ड रहेगा वो तीस से चालीस परसेंट का ही रहता है, तो उसके हिसाब से आप ट्रेड लेके चल सकते हो। देखो इसमें बाय कर सकते हो क्योंकि अभी भी देखो रेड कैंडल ही है, तो DVL को अपने बाय करेंगे। अभी कौन सा चल रहा है प्राइस, ये रेड कैंडल के देखो सपोज यहाँ पे बाय आता तो देखो इनवैलिड सेटअप हो जाता। सपोज एक मैं बता रहा हूँ कि फ्राइडे के कैंडल का हाई देखो तीन सौ दस पॉइंट तीस था, तो अपने इसके ऊपर बाय करने का तीन सौ दस पॉइंट चालीस अपना ट्रिगर प्राइस होगा। लेकिन इधर देखो ओपन प्राइस कितना है, तीन सौ ग्यारह पॉइंट एटी फाइव है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि ओपन प्राइस बहुत है मायने रखता है, क्योंकि मैं पिछले छः बारह छः महीने से इसको एनालिसिस करता हूँ। जब भी ओपन प्राइस ज़्यादा होता है तो स्टॉक भी नीचे बहुत ज़्यादा आ जाता है, तो इसलिए इनवैलिड सेटअप हो जाता है, तो उसमें डरने वाली बात नहीं। अभी फिर से अपने इसको बाय करेंगे कब, तीन सौ बारह पॉइंट दस पे। देखो हाई कितना है, तीन सौ बारह है, तो दस पैसे का बफर रखेंगे, यानी तीन सौ बारह पॉइंट दस पे अपने इसको बाय करेंगे। बाय करने के बाद बाय करने के बाद अपना पहला टारगेट कितना रहेगा, तीन सौ बारह पॉइंट दस प्लस छः परसेंट, यानी कितना टारगेट हो गया अपना, तीन सौ तीस पॉइंट आठ का अपना पहला टारगेट हो जाएगा। और दूसरा टारगेट बारह परसेंट का, यानी three forty nine point three forty nine point पचपन अपना क्या हो गया था, दूसरा टारगेट बारह परसेंट का। एवरेज मिलाओगे तो नौ परसेंट अपने आ जाएगा। और स्टॉप लॉस लेवल भी ज़रूरी है, जब भी स्टॉक एक्टिव हो जाए उसके बाद आप अपने सिस्टम में स्टॉप लॉस लगा सकते हो, तीन सौ पाँच पॉइंट एटी फाइव का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो ये अपना दूसरा स्टॉक हो गया DVL। अभी तीसरा और आखिरी स्टॉक बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है JSWENERGY। ये स्टॉक आपको मैं बता रहा हूँ, देखो ब्लू स्काई टेरिटरी में चल रहा है। अगर आपको मैंने बोला है जब भी सेवेंटी के ऊपर स्टॉक जाता है तो बहुत अच्छे से मूवमेंट देता है। तो आप ये एरिया देखो मैं जो ड्रॉ कर रहा हूँ, तो देखो स्टॉक ने यहाँ से ब्रेकआउट दिया कितना 180 से, स्टॉक ने नॉन स्टॉप नॉन स्टॉप रैली दी है। मैं इसीलिए बोलता हूँ कि जब भी ऐसा सेटअप आता है तो बहुत अच्छे से काम करता है। तो लेकिन यहाँ पे कोई रेड कैंडल नहीं बनी थी, तो अपने वेट कर रहे थे रेड कैंडल का, तो फाइनली इधर रेड कैंडल बन गई है, तो अपने इसके ऊपर बाई कर सकते हैं। अगर स्टॉक अच्छा होगा तो इसको ब्रेक करके ऊपर जाएगा, नहीं तो वो स्टॉक CDSL, जैसे मैंने CDSL दिया था लेकिन वो बाइंग लेवल के ऊपर गया ही नहीं और बैक टू बैक दो तीन दिन से लोअर सर्किट ही मार रहा है। तो इससे अपने को फिल्टर हो जाएंगे कि स्टॉक अच्छा होगा तो ही ऊपर जाएगा, नहीं तो अपना ट्रेड एक्टिव ही नहीं होगा। तो अपने इसको बाय कर सकते हैं JSWENERGY को, क्योंकि देखो सेवेंटी के ऊपर RSI पचास की वैल्यू है और डेली चार्ट है और रेड कैंडल भी बनी हुई है, तो अपने इसके ऊपर बाय करेंगे। बाइंग लेवल रहेगा वो दो सौ पचपन पॉइंट दस का रहेगा, क्योंकि दो सौ पचपन का आज का हाई है तो दस पैसा बफर लगाएंगे ऊपर, यानी दो सौ पचपन पॉइंट दस अपना बाइंग लेवल है। तो पहला टारगेट रहेगा वो छः परसेंट का रहेगा, यानी दो सौ सत्तर पॉइंट चालीस का पहला टारगेट रहेगा। दूसरा टारगेट रहेगा वो बारह परसेंट का रहेगा, यानी two eighty five point seventy अपना क्या रहेगा दूसरा टारगेट। जब भी स्टॉक एक्टिव हो जाए उसके बाद आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो सिस्टम में, तो दो सौ पचास का दो परसेंट अपना स्टॉप लॉस रहेगा। तो दो परसेंट नुकसान आए तो आप लेके निकल सकते हो, वेट मत करना, दूसरे दिन ऊपर आएगा ऐसा वेट मत करना। CDSL में देखो पिछले दो तीन दिन से वो नीचे ही जा रहा है बैक टू बैक, इसलिए बहुत ज़रूरी है स्टॉप लॉस लगाना। तो ये तीन स्टॉक मैंने बता दिए, पहला स्टॉक है mastek, दूसरा है DVL और तीसरा है JSWENERGY। तीनों में ट्रेड करके एक अच्छा मुनाफा ले सकते हो गाइस। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना। और मैं आपको बता दूं कि मैं स्विंग ट्रेड देता हूँ वो कैसा परफॉर्म करते हैं। देखो ये वाला स्विंग ट्रेड मैंने दिया था और तीन घंटे की कैंडल के ऊपर दिया था, यहाँ पे करीब दिया था। आप मेरा पुराना लास्ट मतलब कल संडे का नहीं उससे पहले का जो संडे का वीडियो है वो जाके देख सकते हो। TN पेट्रो केमिकल मैंने दिया था, देखो यहाँ से एक सौ अठारह के करीब दिया था। स्टॉक ने देखो कितना अच्छा मूवमेंट दिया, वन फोर्टी टू का मूवमेंट दे दिया। तो आप मेरे Twitter को भी फॉलो कर सकते हो, Twitter पे मैं फॉलोअप भी देता रहता हूँ। और देखो टाटा कॉफ़ी भी दिया था डार्क हॉर्स में, तो वो भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक होते हैं, जैसे स्पीक का दिया था, कल ही दिया था मैंने स्विंग ट्रेड में, देखो सिक्सटी पॉइंट एटी पे दिया था, वो देखो सिक्सटी फाइव का पहला टारगेट था, वो अचीव हो गया। सेवेंटी का टारगेट है वो, लेकिन एक से तीस दिन के लिए, तो ऐसा ज़रूरी नहीं कल ही अचीव हो जाए, मे बी पाँच दस दिन वो स्टॉक साइड वे जाए फिर ब्रेक करे, तो बहुत ज़रूरी है। लेकिन कोई भी ट्रेड हो गाइस, आप एंट्री करो उससे पहले आपको स्टॉप लॉस कितना है, रिस्क कितना है, उसके हिसाब से आप ट्रेडिंग करोगे तो आराम से मार्केट में पैसा कमाओगे। रिस्क रिवॉर्ड बहुत ज़रूरी है, रिस्क रिवॉर्ड अच्छा है तो आप एंट्री कर सकते हैं। तो ये गाइज एनालिसिस हो गई मेरी। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को हो सके इतना सब्सक्राइब करना अगर नए हो तो। Thank you very much guys. अगर कल कोई सेटअप ऐसा आएगा, ऐसा ज़रूरी नहीं गाइज कि मैं इंट्राडे में रोज़ वीडियो बनाऊँ, ध्यान से सुनना। अगर कल कोई ऐसा मतलब कोई स्टॉक आएगा नहीं मेरे सेटअप में तो वीडियो मैं भी ना बनाऊँ, क्योंकि market suppose back to back गिर करेगी, मतलब दस पंद्रह दिन गिरेगी तो मैं भी कोई सेटअप में ना आवे। तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि रोज़ वीडियो आए, लेकिन हो सके उतना आएगा वीडियो। और जितना स्टॉक बताया वो एक्टिव भी नहीं होगी। मैं कल आपको बोला था कि मैं चार पांच स्टॉक बताता हूँ, लेकिन एक्टिव सिर्फ एक या दो ही होंगे। तो मैंने जैसे आज तीन स्टॉक बताया, मैं भी कल कोई एक्टिव ना हो, क्योंकि ये बहुत Momentum stocks होते हैं तो ऊपर जाते हैं ऐसे नीचे भी आते हैं, तो कल मैं भी नीचे भी आ सकते हैं। इसीलिए जो लेवल बताया वो लेवल बहुत ज़रूरी है guys. Thank you very much. कल मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you, bye bye. और प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना। Thank you, bye bye.